हाई दोस्तों शाओमी ने अपना एक नया रोबोट लाँज कर दिया है जिसका नाम है यूमन आड रेबोट शाइबर वन इस रोबोट में इंसानों जेशी काबिलेत के साथ में मानविय भावनाय भी है यह इंसानों की तरह काम कर सकता है और खुशी गम जेशी भावना को भी समझ सकता है साइबर वन को इंसानों जेशी ही हाइट में डिजाइन किया गया है इसकी लंबाई 177 सेंटीमीटर याने के 5.8 फीट है साइबर वन का वरजन 52 किलोग्राम है और इसकी लंबाई 168 सेंटीमीटर है बता दे कि इससे पहले शाउमी ने 4 पेरो वाला रोबोट भी पेश किया था साइबर वन को डिजिटल और साइन्स वर्ल्ट में बड़ी करानती के रुप में देखा जा रहा है कमपनी का दावा है कि रोबोट 3D स्पेस को भी आसानी से समझ सकता है साथी में साइबर वन 85 प्रकार के एन्वायर्मेंटल साउंड और 45 तरह की मानविय बावनाओं को समझ सकता है यह रोबोट इन्सानों की बातचित को सुन और समझने के लिए उनके हावबाओं को भी पैचान सकता है यह इन्सानों की तरह दुख और गुसा, खुशी और गम जैसे भावनाओं को भी समझ सकता है लाउंच इवेंट के दोरांच यह शाउमी के सीओ लिज उनने कहा कि साइबर वन एक आर्टिफिशल इंटेलिजेंस को शाउमी की लैब में विकसित की यह अपने दोनों पेरों पर चल सकता है, साथी में साइबर वन दुनिया को 3D में देख सकता है और इसमें चेहरे के भाव दिखाने को इसमें OLED मॉडूल दिया गया है बता दे कि इससे पहले Google के एक चैटबोट Lambda को लेकर काफी चर्चाए हुए थी यह चैटबोट भी इंसानों की तरह सोचता है आम तोर पर हम किसी वेबसाइट या सर्विस वाले चैटबोट से चैट करते है तो वह आपको कोडिंग के इसाब से ही एक तय लेज में जवाब देता है लेकिन Lambda चैटबोट कुछ सोच सकता है और आपकी भावनाओं को भी समझ कर जवाब दे सकता है तो कुछ इस तरह का यह Cyber One रोबोट कमपनी के तरफ से पेश हुआ है यह टेकनलोजी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रू बताए और इसी तरह के नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक से ज़रू करें